देखिए, आज के डेट में जो है सभी के पास आधार कार्ड है, तो आधार कार्ड के तरफ से जो है कई बार कई तरह के जो है अपडेट आते रहते हैं, जिसके बारे में आपको हम जानकारी देते रहते हैं। एक ऐसा अभी अपडेट आया हुआ है ना जिसके माध्यम से ये काम जो है सभी को करना है, ठीक है। मान लीजिए अगर आपके पास आधार कार्ड है, अभी तक आपने ये काम नहीं किया हुआ है, तो फ्री ऑफ कॉस्ट में जो है ये काम आप कर सकते हैं, ठीक है। तो सभी जानकारी इस video में हम क्लियर करके बताएंगे कि आखिर क्या कुछ अपडेट है और इसके लिए जो है लोगों को मैसेज भी आधार कार्ड की तरफ से जा रहा है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ध्यान देने वाले बात है और अपने आधार कार्ड को जो मतलब जो भी काम है वो ज़रूर कर लें, क्योंकि हो सकता है कि नहीं करेंगे तो फिर आगे चल के इसके लिए जो है चार्ज भी आपसे किए जा सकते हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि पैन कार्ड में भी पहले फ्री ऑफ कॉस्ट में जो लिंकिंग है वो किया जा रहा था, लेकिन बाद में क्या हुआ कि वहाँ पे चार्जेबल कर दिया गया। तो इस तरह से हो सकता है कि इन फ्यूचर जो है जिस तरह से आधार कार्ड में अभी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में सर्विस मिल रहा है, इन फ्यूचर हो सकता है कि इसको भी चार्जेबल कर दिया जाए। तो इसलिए सभी को करना है। हम आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी दिखाएंगे जिसके माध्यम से आप श्योर हो पाएंगे कि हाँ हमें करना है कि नहीं करना है। तो प्लीज़ video शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखेंगे और video अच्छा लगे तो video को लाइक करेंगे।
देखिए, आप सभी जानते हैं कि आधार में जो है डॉक्यूमेंट अपलोड हो रहा है, तो आप में से काफ़ी सारे लोग जानना चाह रहे हैं कि आखिर इस डॉक्यूमेंट अपलोड जो है किनको करना है, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम ऑफिशियल तौर पे समझेंगे कि डॉक्यूमेंट जो है आपको अपलोड करनी चाहिए फिर नहीं करनी चाहिए और किनको करना चाहिए, ठीक है। अभी हम आधार के जो है ऑफिशियल twitter हैंडल पे हैं, आप देख सकते हैं कि पूरी तरह से जो ऑफिशियल यहाँ पे twitter हैंडल है। यहाँ पे देखेंगे तो इन्होंने बताया हुआ है कि जो डॉक्यूमेंट अपलोड करने का फैसिलिटी है ना फ्री ऑफ कॉस्ट, हमने जो है 14 मार्च 2024 तक इसको बढ़ा दिया है। यानी कि 14 मार्च 2024 से पहले फ्री ऑफ कॉस्ट में आप यहाँ पे आधार में अपना जो डॉक्यूमेंट है उसको अपलोड कर सकते हैं। अब यहाँ पे इन्होंने क्या कहा हुआ है कि अगर आप अपने आधार को हमेशा अपडेट रखना चाहते हैं तो आप अपना जो डॉक्यूमेंट है ना उसको अपलोड कर दें, ठीक है। इससे होता क्या है, इन्होंने बताया हुआ है कि देख सकते हैं कि ये आपको रिकमेंडेड किया जा रहा है कि आप जो है अपने आधार में जो एड्रेस प्रूफ और आइडेंटिटी प्रूफ है वो वाला डॉक्यूमेंट जो है अपडेट कर दीजिए, जिसके माध्यम से आपका जो आइडेंटिटी कार्ड है ना यहाँ पे और भी मजबूत हो जाएगा। मतलब कि उसमें जो भी डेमोग्राफी डेटा है वो मतलब एक तरह से समझ के चल सकते हैं कि एक्यूरेसी बढ़ेगा। जैसे कि देख सकते हैं कि please update your Aadhaar for continue accuracy of demography information, यानी कि जो भी आपका डेमोग्राफी इन्फॉर्मेशन है वो करेक्ट रहे, सही रहे, ठीक है। इसके लिए आपको जो है डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड करनी चाहिए। तो आपके पास अगर आधार कार्ड है, मान लीजिए पुराना है या फिर मतलब बहुत पहले आपने बनवाया हुआ है और सभी चीज़ सही है, ठीक है, फिर भी आपको जो है अपना जो डॉक्यूमेंट है ना उसमें अपलोड कर देनी चाहिए, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है, खुद से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ऐसे में जो भी व्यक्ति है जिसके पास आधार कार्ड है तो एक बार अपना
प्रूफ ऑफ एड्रेस और आइडेंटिटी कार्ड जो होता है, आईडी प्रूफ होता है, वो यहाँ पे अपलोड ज़रूर करें, ठीक है। तो इसके लिए करना क्या है, सबसे पहले आपको जो है अपने कंप्यूटर के ब्राउज़र में माई आधार लिखना है, ठीक। इस तरह सर्च करेंगे तो आपके सामने माई आधार का जो ऑफिशियल पोर्टल है यहाँ पे देखने को मिलेगा, इसको यहाँ से ओपन कर लेंगे, ठीक है। ओपन करने के बाद सबसे पहले श्योर कर लीजिएगा कि आपका जो आधार कार्ड है ना, ठीक है, आपका जो आधार कार्ड है उसमें जो है मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, तभी जो है खुद से आप कर सकते हैं, नहीं तो आपको आधार सेंटर जाना पड़ेगा। नहीं है तो सबसे पहले जाकर मोबाइल नंबर लिंक करवा लीजिएगा, वहीं चाहे तो आप डॉक्यूमेंट्स भी अपडेट करवा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लिंक है तो आपको यहाँ पे सिंपल सा लॉगिन के बटन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपके पास जो भी आधार नंबर है जिसमें आप अपने डॉक्यूमेंट को अपलोड करना चाहते हैं, उस आधार नंबर को यहाँ पे डालेंगे। फिर यहाँ पे कैप्चा नजर आ रहा है, कैप्चा को फिल करेंगे और लॉगिन विथ ओटीपी के बटन पे क्लिक करेंगे। अब आपके नंबर पे एक ओटीपी गया हुआ है, ओटीपी को डालेंगे, लॉगिन के बटन पर क्लिक करेंगे। देखिए जैसे ही लॉगिन कर लेंगे तो यहाँ पे आप मल्टीपल जो है काम कर सकते हैं, लेकिन हमें जो है डॉक्यूमेंट अपडेट करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि उन्होंने बताया हुआ है कि आप जो है फ्री ऑफ कॉस्ट में चौदह मार्च दो हज़ार चौबीस तक जो है अपना जो डॉक्यूमेंट है उसको अपडेट कर सकते हैं। इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ जानकारी दिया जाता है जिसको आप पढ़ लेंगे, जैसे कि आप यहाँ पे प्रूफ ऑफ एड्रेस और यहाँ पे प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी कार्ड, दो ही डॉक्यूमेंट आपको देना होगा, जिसकी जानकारी हम आगे बताएंगे कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आप यहाँ पे दे सकते हैं। नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे, कुछ यहाँ पे जानकारी आएगा, फिर आपको नेक्स्ट करना है। अब यहाँ पे आपके आधार कार्ड में जो भी डेमोग्राफी डिटेल्स है वो यहाँ पे वेरीफाई करने के लिए बोलेगा कि आपका नाम ये है, जेंडर ये है, डेट ऑफ बर्थ ये है और आपका एड्रेस ये है, ठीक है। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे क्लिक करना है तो टिक लग जाएगा और उसके बाद नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है। इसी नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सबसे पहले डॉक्यूमेंट का जो साइज होनी चाहिए दो एम बी से कम होनी चाहिए और डॉक्यूमेंट का जो फॉर्मेट रहेगा जे पी जी, पी एन जी और पी डी एफ तीनों में है, आप अपलोड कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं। सबसे पहले प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट में आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा, जिसमें जानकारी दिया गया है कि कोई एक डॉक्यूमेंट इसमें से आप चूज करके अपना जो प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट है उसको अपलोड कर सकते हैं। जैसे कि देख सकते हैं कि ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, ठीक है, गवर्नमेंट आईडी कार्ड हो गया, इंडियन पासपोर्ट हो गया, किसान फोटोग्राफ पासबुक हो गया, मार्कशीट हो गया, सर्टिफिकेट भाई जो भी आपका बोर्ड ऑफ एजुकेशन के द्वारा सर्टिफिकेट इशू किया गया है, मार्कशीट इशू किया गया है, वो आप लगा सकते हैं। यहाँ पे आपके पास मैरिज सर्टिफिकेट है वो लगा सकते हैं, या फिर पैन कार्ड है, ठीक है, राशन कार्ड है, या फिर बहुत सारे यहाँ पे डॉक्यूमेंट देखेंगे, ठीक है, वोटर आईडी कार्ड भी डॉक्यूमेंट आपको देखने को मिलता है प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में। अब ऐसे में दोस्तों ध्यान रखिएगा कि जो भी आप डॉक्यूमेंट अपलोड करिएगा वो जो है आधार का जो भी नाम है, डेट ऑफ बर्थ है, उससे मैच करना चाहिए, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि आपके आधार कार्ड में डेटा कुछ अलग है, नाम कुछ अलग है, डेट ऑफ बर्थ कुछ अलग है और आप जो है कोई डॉक्यूमेंट अपलोड कर रहे हैं जिसमें नाम कुछ अलग है, डेट ऑफ बर्थ कुछ अलग है, तो फिर आपका अप्रूव नहीं होगा, ठीक है। तो सेम जो है जानकारी होनी चाहिए और इस डॉक्यूमेंट अपलोड करने से किसी प्रकार की कोई भी डेमोग्राफी में आपका करेक्शन नहीं होगा, केवल आपका जो आधार है ना वो एक तरह से एक्यूरेसी में जाएगा, मतलब कि और भी मजबूत उसको किया जाएगा, ठीक है। तो इसलिए आपके पास जो भी डॉक्यूमेंट है उसकी जानकारी आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद कुछ इसका डॉक्यूमेंट्स का एडवाइजरी दिया जाता है जिसको आपको देखना होता है, फिर ओके करेंगे। अब आपने जो भी डॉक्यूमेंट यहाँ पे सिलेक्ट किया हुआ है प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में, तो उसको बोलेगा कि आप यहाँ से व्यू करके अपलोड कर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे अपलोड के बटन पर क्लिक करेंगे, जहाँ भी आपका डॉक्यूमेंट है वहाँ से कंटिन्यू टू अपलोड के बटन पर क्लिक करके और जहाँ भी आपने डॉक्यूमेंट को रख रखा हुआ है वहाँ से आप इसको अपलोड कर देंगे। इस तरह से सौ परसेंट अपलोड हो जाएगा, ठीक है। मान लीजिए अगर आपने मिस्टेक कर दिया हुआ है तो आप इसको क्लियर भी कर सकते हैं। फिर नीचे आएंगे तो प्रूफ ऑफ एड्रेस में एक डॉक्यूमेंट आपको देना होगा, जो डॉक्यूमेंट का लिस्ट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, जिसमें पासपोर्ट हो गया, किसान फोटोग्राफ पासबुक हो गया, मतलब बहुत सारे डॉक्यूमेंट है। देख सकते हैं कि bank account, credit card, post office account statement लगा सकते हैं, जो कि तीन साल से ज़्यादा पुराना नहीं होनी चाहिए। यहाँ पे देखेंगे तो वाटर बिल हो गया, वोटर आईडी कार्ड हो गया, ठीक है। बहुत सारे अलग-अलग जो है डॉक्यूमेंट यहाँ पे दिए गए हैं। आपके पास मान लीजिए कोई डॉक्यूमेंट नहीं है तो जो भी आपके M P, M L A, M L C होते हैं या फिर म्यूनसिपल काउंसलर होते हैं, उनके माध्यम से जो स्टैंडर्ड सर्टिफिकेट होता है वो भी इशू करवा कर आप यहाँ पे लगा सकते हैं। अगेन जो भी डॉक्यूमेंट लगाइएगा उस पर आपका जो भी आधार में एड्रेस है उससे मैच करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपका एड्रेस अलग हो और आधार में कुछ अलग हो तो फिर अप्रूव्ड नहीं होगा, ठीक है। तो उस तरह से आपके पास जो भी डॉक्यूमेंट है उसका सिलेक्शन आपको करना है कि मेरे पास ये डॉक्यूमेंट है, फिर उसके बारे में जानकारी पढ़ना है और यहाँ पे व्यू के बटन पर क्लिक करके, कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करके डॉक्यूमेंट को इस तरह से अपलोड करना है, ठीक है। तो दो डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने हैं। डॉक्यूमेंट का लिस्ट आप यहाँ पे जरूर चेकआउट कर लेना और उसी डॉक्यूमेंट से कोई ना एक डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे टिक करना है, फिर यहाँ पे नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे साफ-साफ आपसे कहा जाता है कि please confirm your demography detail in the documents exactly match with your demography detail in Aadhaar. मैंने पहले ही आपको बताया कि जो भी आप डॉक्यूमेंट देंगे वो डॉक्यूमेंट जो है आपके डेमोग्राफी डेटा से मैच करना चाहिए, मतलब जो भी उसमें नाम है, डेट ऑफ बर्थ है, आपका पता है, फादर का नेम है, वो सब जो है मैच करना चाहिए। तो आपको यहाँ पे ओके करना है। जैसे ही ओके करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से जानकारी देखने को मिलेगा, जहाँ पे बोलेगा कि ये सर्विस जो है फ्री ऑफ कॉस्ट में चौदह तीन दो हज़ार चौबीस तक आप इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद हो सकता है कि आपसे चार्ज लिया जाए, तो अभी तो फ्री ऑफ कॉस्ट है। अब यहाँ पे लास्ट में आपको जो है सबमिट कर देना है, आपका जो डॉक्यूमेंट है यहाँ पे सबमिट हो जाएगा, ठीक है। सबमिट हो जाने के बाद कभी भी आप अपने एप्लीकेशन का जो स्टेटस है चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पे इस पर क्लिक करके आप लॉगिन करेंगे। जैसे कि आधार कार्ड को लॉगिन करेंगे तो आपके सामने जो है कुछ इस तरह से डैशबोर्ड आएगा। आपको थोड़ा सा नीचे आनी है। नीचे आने के बाद देखेंगे तो यहाँ पे हमने जो है डॉक्यूमेंट को अपडेट किया हुआ था, तो यहाँ पे देख सकते हैं कंप्लीट हो गया है, ठीक है। बहुत पहले ही हमने अपडेट कर दिया हुआ था, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि इस तरह से आपका कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन अगर आप अपडेट करेंगे तो पहले जो है वैलिडेशन में जाएगा, जिसका स्टेटस आप यहाँ पे क्लिक करके चेक कर सकते हैं कि आपका जो है क्या स्टेटस है। और कुछ समय के बाद देखेंगे तो अगर आपका डॉक्यूमेंट जो है डेमोग्राफी डेटा से मैच कर रहा है तो यहाँ पे कंप्लीट कर दिया जाएगा। इसका मतलब ये है कि आपके आधार कार्ड में जो भी डॉक्यूमेंट है वो अपडेट हो चुका है, अब आपको दोबारा अपडेट करने की आवश्यकता नहीं है। तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो है सभी जानकारी को बड़ी ही आसान भाषा में समझाने की कोशिश किया हुआ है कि अगर आपके पास भी आधार कार्ड है तो प्लीज़ एक काम जरूर कर लें, क्योंकि आज नहीं तो कल आपको करना ही करना है, ठीक है। आपके पास दो डॉक्यूमेंट होनी चाहिए, एक जो है प्रूफ ऑफ एड्रेस और एक जो है प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी। तो उसमें से दो डॉक्यूमेंट आप सेम जो आधार में डेटा है, डेमोग्राफी डेटा है, उससे मैच हो रहा है तो उसको अपलोड कर दीजिए, ऑटोमेटिकली आपके अप्रूव हो जाएगा, फिर टेंशन ही आपका खत्म हो जाएगा। तो बस आज की इस video में इतना ही। video अच्छा लगा है तो video को लाइक जरूर करें। Thank you very much.